गुड मॉर्निंग। आज हमारा vocab की क्लास का 28th डे है और आज हम लोग कैप, सिप या सेप्ट से रिलेटेड शब्दों को पढ़ेंगे। इसका मतलब होता है टू टेक या टू गो, जाना या प्राप्त करना होता है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला शब्द है हमारे सामने एक्सेप्ट। एक्सेप्ट, एक्ट का मतलब होता है टू और सेप्ट का मतलब होता है प्राप्त करना, टेक। ठीक है, तो एक्सेप्ट का मतलब क्या हो गया? इसके सीधे से मतलब से पता चल रहा है। एक्सेप्ट का मतलब, एक्सेप्ट का मतलब क्या हो गया? स्वीकार करना। एक्सेप्ट का मतलब क्या हो गया? स्वीकार करना, किसी चीज को प्राप्त करना यानी कि स्वीकार करना। एक्सेप्ट का मतलब हो गया स्वीकार करना। तो इसका अगर एंटोनिम्स की बात करें तो इसका एंटोनिम्स हो जाएगा रिजेक्ट करना, मतलब नकार देना, रिजेक्ट करना या फिर डिनाई कर देना, इसी का एंटोनिम्स हो जाएगा, या फिर रिफ्यूज करना, ये सारा इसके एंटोनिम्स हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है एंटिसिपेट करना। एंटिसिपेट, एंटी का मतलब होता है बिफोर, ठीक है, पहले, और सिप का मतलब होता है टू गेट यानी कि प्राप्त करना। ए टी जो है वो वर्ब सफिक्स है। ठीक है, तो मतलब किसी चीज़ को पहले प्राप्त कर लेना, किसी चीज़ को पहले मतलब उसके एक्चुअली, एक्चुअली प्राप्त करने से पहले उसको प्राप्त कर लेना, उसको बोलेंगे एंटिसिपेट। मतलब कोई भी चीज़ मिला नहीं उससे पहले प्राप्त कर लिया, मतलब क्या, अंदाज़ा लगा लिया, उसको पहले पता चल गया ना, यानी अंदाज़ा लगाना को ही बोलते हैं क्या, एंटिसिपेट बोलते हैं, अंदाज़ा लगाना। ठीक है, टू एक्सपेक्ट समथिंग, इसी को बोलेंगे anticipate. To expect, to expect something, इसी को बोलेंगे क्या, एंटिसिपेट बोलेंगे। तो समझ गए एंटिसिपेट क्या होता है। आगे बढ़ते हैं, कैप्टिवेटिंग। अगला शब्द है हमारे पास कैप्टिवेटिंग। कैप्ट का मतलब होता है टू टेक, टू टेक, और वेटिंग का मतलब होता है, अ, ये कैप्टिवेटिंग जो बनाया गया है वो एक वेटिंग एडजेक्टिव सफिक्स के रूप में यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है वेटिंग। इसका मतलब होता है कि मनोहर होता है, इसका मतलब होता है मनोहर, प्राप्त करना, मन में प्राप्त करना। ठीक है, मनोहर इसको बोलते हैं। कैप्टिवेटिंग का मतलब होता है मन में प्राप्त करना, वेटिंग। ठीक है, यानी खुद के मन में प्राप्त करना, यानी कि मनोहर इसको बोल सकते हैं। या किसी चीज़ को होल्डिंग में लेना, ठीक है, होल्डिंग में लेना, उसी को बोलते हैं कैप्टिवेटिंग, मनोहर, मन में प्राप्त हो गया। ठीक है, मनोहर बोलो या फिर मनोरम भी बोल सकते हैं इसको, मनोरम, उसी को बोलेंगे कैप्टिवेटिंग। ठीक है, इसी का सिनोनिम्स हो जाएगा इनचैंटिंग, इनचैंटिंग हो जाएगा इसी का सिनोनिम्स, इनचैंटिंग। हम लोग इससे पहले के लेक्चर में पढ़े थे इंचेंट। इंचेंट का मतलब क्या होता है? प्रसन्न करना, ठीक है, मोहित करना। तो कैप्टिवेटिंग का मतलब क्या हो जाएगा? मन में हासिल कर लेना, यानी कि उसको जब अगर किसी पर के प्रति अगर मोहित हो गया, प्रसन्न हो गया, तो मन में भी एक तरह से बैठ जाता है वो चीज़, तो उसी प्रकार से हो गया मनोरम, नहीं मनोहर हो गया, मनोरम मन में बैठ जाना। ठीक है, तो इंचेंटिंग इसका मतलब हो जाता है। अब आते हैं कैप्चर।
अब है अगला शब्द हमारे पास कैप्चर। कैप्ट, यहाँ कैप्ट का मतलब होता है वही टू टेक, यानी कि प्राप्त करना। <clears throat> और यू आर ई जो है वो वर्ब सफिक्स है यहाँ पर। तो कैप्चर का मतलब हो गया बंदी बनाना, ठीक है, बंदी बनाना या पकड़ लेना, बंदी बनाना, यही हो गया कैप्चर करना, ठीक है। उसी का एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, कैप्चर करना, पकड़ लेना, हासिल कर लेना, बंदी बनाना। इसी का एंटोनिम्स, इसका उल्टा हो जाएगा छोड़ देना, रिलीज करना, रिलीज करना या फिर लेट गो, इसका एंटोनिम्स हो जाएगा। कैप्चर से रिलेटेड शब्द पढ़ लिए। अब आते हैं इंसिपिएंट। इंसिपिएंट, इन का मतलब हो गया इनटू, ठीक है, और <clears throat> सिप का मतलब होता है टेक, ठीक है। तो इंसिपिएंट है टू टेक, यानी किसका मतलब होता है आ, प्राप्त करना, प्राप्त करना शुरू करना, प्राप्त करना स्टार्ट हो गया, यानी प्राप्त करना शुरू कर दिया। तो इंसिपिएंट का मतलब होता है शुरू करना, शुरू करना। इंसिपिएंट का मतलब क्या हो गया, शुरू करना, मतलब जस्ट बिगिनिंग, जस्ट शुरुआत हुआ है, जस्ट बिगिनिंग शुरुआत हुआ है, ठीक है। या फिर प्रारंभ करना भी बोल सकते हैं इसको, आरंभ करना या प्रारंभ करना। इंसिपिएंट का मतलब भी होता है प्रारंभ करना या आरंभ करना, बोलते हैं ना श्री गणेश करना, मतलब इंसिपिएंट हो गया, ठीक है। इसी का सिनोनिम्स हो जाएगा नेसेंट ही बोल सकते हैं। नेसेंट मतलब एक तरह से नवजात, मतलब शुरुआत ही है, स्टार्टिंग पॉइंट है, इसको बोलते हैं नेसेंट, ठीक है, स्टार्टिंग करना उसको बोलते हैं नेसेंट। आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द है इंटरसेप्ट। इंटरसेप्ट, इंटर का मतलब होता है बीच में, बिटवीन, बिटवीन। एक्सेप्ट का मतलब होता है क्या, टेक, मैंने किसी चीज़ को बीच में प्राप्त करना, ठीक है। तो अगर कोई प्राप्त कर रहा है उसके बीच में कोई चीज़ बीच में आ गया तो बाधा पड़ जाएगा ना, इसलिए बोलते हैं आपका इंटरसेप्ट का मतलब हो गया बाधा डालना, परेशान करना, बीच में आ, किसी चीज़ को प्राप्त करने के दौरान बीच में पड़ जाना, ठीक है, उसी को बोलते हैं बाधा डालना, ठीक है। इंटरसेप्ट का मतलब होता है बाधा डालना, to interrupt, to interrupt somebody या समथिंग, इसी को बोलेंगे इंटरसेप्ट। लिख देता हूँ इसको भी, to interrupt, to interrupt something और समबडी, टोकना, रोकना, ठीक है, यही हो जाएगा इंटरसेप्ट, बाधा डालना। अब आते हैं परसिपिएंट। पर का मतलब होता है थ्रू और सिपिएंट का मतलब, सिप का मतलब होता है वही, सिप का मतलब होता है प्राप्त करना, टू टेक, ठीक है, तो टू गेट, तो थ्रू मतलब थ्रू टू टेक यहाँ पर इसका मतलब ऐसे आ रहा है, लेकिन परसिपेंट का मतलब होता है कि समझदार, मतलब कोई भी चीज़ वो पूरी तरह से प्राप्त हो गया, पूरी तरह से प्राप्त हो गया उसको, तो कोई भी ज्ञान उसको अगर पूरी तरह से प्राप्त हो गया तो समझदार हो जाएगा ना। तो परसिपेंट का मतलब होता है समझदार व्यक्ति, मतलब कोई भी व्यक्ति ऐसा जो किसी चीज़ को समझने में अच्छा हो उसी को बोलेंगे समझदार, यानी कि इंग्लिश से बोलेंगे परसिपिएंट है, ठीक है। परसिपिएंट है चीज़ों को वो गहराई से आ, समझ लेता है, समझ लेता है, यानी कि परसिपिएंट समझदार है। इसी का सिनोनिम्स हो जाएगा परसेप्टिव, परसेप्टिव, इसी का सिनोनिम्स हो जाएगा परसेप्टिव। आगे बढ़ते हैं, अब आता है प्रीसेप्ट। प्रीसेप्ट, प्री का मतलब क्या होता है? बिफोर, पहले, बिफोर, और सेप्ट का मतलब हो गया टू टेक, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया? मतलब कोई भी चीज़ प्राप्त करने से पहले, कोई भी चीज़ अगर खरीद रहे हो या फिर कहीं जा रहे हो या कोई आपको काम मिला तो उससे पहले आपको कुछ बताया जाता है ना, तो प्रीसेप्ट का मतलब होता है नियम, उसको कायदे नियम बोलते हैं, ठीक है। प्रीसेप्ट का मतलब हो गया प्रीसेप्ट, प्रीसेप्ट का मतलब होता है नियम, काम करने से पहले की बात, यानी कि नियम है, ठीक है। तो नियम, प्रीसेप्ट का मतलब हो गया नियम, ठीक है। इसी का सिनोनिम्स हो जाएगा क्या? प्रिंसिपल। प्रिंसिपल का मतलब सिद्धांत या नियम। प्रिसेप्ट को बोल सकते हैं rule about how to behave या और व्हाट टू थिंक, इसी को बोलेंगे प्रिसेप्ट, ठीक है। अब आता है रिकैप्चर। री का, री का मतलब होता है क्या? री का मतलब होता है बैक, कैप्चर का मतलब प्राप्त करना, ठीक है। टू टेक मतलब पुनः प्राप्त करना, इसी को बोलेंगे रिकैप्चर। तो सीधा सिंपल सा मीनिंग पता चल रहा है, रिकैप्चर मतलब पुनः प्राप्त करना, दोबारा हासिल करना, पुनः प्राप्त करना, इसी को बोलेंगे क्या? रिकैप्चर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब अगला है रिसीव। रिसीव का मतलब क्या होता है? री का मतलब होता है पुनः बैक और सीव का मतलब होता है गेट, यानी कि प्राप्त कर, प्राप्त करना, ठीक है। रिसीव का मतलब हो गया प्राप्त करना, किसी चीज को प्राप्त करना को ही बोलेंगे रिसीव, ठीक है। टू गेट और accept something, to get और एक्सेप्ट समथिंग, इसी को बोलेंगे रिसीव, ठीक है। जैसे कि मान लो आप ऑनलाइन कोई भी चीज़ ऑर्डर करते हो तो ऑर्डर करने के बाद डिलीवरी के बाद आपको वो चीज़ प्राप्त होता है, यानी कि आप सामान को अपने अंदर में ले लेते हो, अपने अंडर में ले लेते हो, तो वो क्या कहलाएगा? यानी कि वो आप वस्तु को जो आपने ऑर्डर किया था वो रिसीव कर लिया, यानी कि प्राप्त कर लिया, ठीक है, रिसीव कर लिया यानी प्राप्त कर लिया। आगे बढ़ते हैं, अब आता है रिसिपिएंट। हाँ, तो रिसिपिएंट जो है रिसीव करने से रिलेटेड है, तो जब आप वो चीज़ को प्राप्त कर लिए तो आप क्या हो गया, प्राप्त करता हो गया ना, तो आप क्या कहलाएंगे, रिसिपिएंट कहलाएंगे, ठीक है। तो आप क्या कहलाएंगे, रिसिपिएंट कहलाएंगे। तो प्राप्तकर्ता को बोलते हैं रिसिपिएंट, ठीक है। रिसिपिएंट प्राप्तकर्ता, a person who receive something, उसी को बोलेंगे रिसिपिएंट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला है सस्पेक्टिबल। ये लास्ट शब्द है हमारा सस्पेक्टिबल। सस का मतलब होता है फ्रॉम, सस का मतलब होता है फ्रॉम और या फिर बिलो भी बोल सकते हैं। और सेप्ट का मतलब होता है, सेप्ट जो है यहाँ पर सेप्ट छिपा हुआ है, सेप्ट का मतलब होता है, स्पेलिंग थोड़ा गलत है, इसको सही कर देता हूँ एक सेकंड। हम्म, ससेप्टिबल है, ठीक है, ससेप्टिबल, ससेप्टिबल, ये सस्पेक्टिबल नहीं है, सस्पेक्टिबल का मतलब कुछ और होता है। तो यहाँ ससेप्टिबल का सस जो हो गया उसका मतलब हो गया आपका फ्रॉम, और सेप्ट का मतलब हो गया, सेप्ट का मतलब होता है प्राप्त करना, टेक, ठीक है। तो जो कोई भी चीज़ आसानी से प्राप्त हो जाए या फिर आसानी से उसमें बदलाव लाया जा सकता है ना, उसी को बोलते हैं सस्पेक्टेबल। मतलब इसको बोलते हैं अति संवेदनशील, मतलब उसमें आसानी से बदलाव लाया जा सकता है, आसानी से उसमें छेड़छाड़ किया जा सकता है, उसी को बोलते हैं अति संवेदनशील, यानी कि वल्नरेबल ही बोल सकते हैं, अति संवेदनशील बोलेंगे, यानी कि सस सस्पेक्टेबल है, ठीक है, उसी को बोलेंगे अति संवेदनशील, यानी कि इजीली इन्फ्लुएंस्ड और हार्म्ड बाय समथिंग और समबडी, उसी को बोलेंगे सस्पेक्टेबल। इसी का सिनोनिम्स हो जाएगा, इसी का सिनोनिम्स हो जाएगा इम्पर्सनेबल, इम्प्रेशनेबल, ठीक है, इसी का सिनोनिम्स हो जाएगा इम्प्रेशनेबल। तो आज का क्लास यहीं समाप्त करते हैं, धन्यवाद।